आप हेल्थ से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ब्रांडेड कंपनी के प्रोडक्ट ही इस्तेमाल करें, क्योंकि हेल्थ के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे best shampoo brands in India के बारे में, इंडिया में मिलने वाले कुछ अच्छे शैम्पू ब्रांड्स के बारे में जिनके शैम्पूज़ आप ख़रीद सकते हैं। Welcome to best Wale, जहां मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसे ही शानदार प्रोडक्ट्स की जानकारी पाते रहने के लिए इस चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए। तो आज हम बात कर रहे हैं best shampoo brands in India के बारे में। सबसे पहले आप हमें बताइए कि आपका फेवरेट ब्रांड कौन सा है, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारा टेंथ नंबर पर है बायोटिक। बायोटिक कंपनी एक नाइनटीन नाइंटी टू में स्थापित हुई थी, इंडियन कंपनी है। इसकी अच्छी बात यह है कि ये कंपनी का दावा है कि ये केमिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं और ये जो आयुर्वेदिक सोर्स होते हैं उसके ज़रिए अपने शैम्पूज़ को बनाते हैं। इसका जो प्राइस रेंज है वो आपको अस्सी रुपये से स्टार्ट होकर हज़ार के आसपास तक भी पड़ सकता है। इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, आप उनको देख सकते हैं। नंबर नाइन पर हमारा जो ब्रांड है वो है खादी नेचुरल। इसका आपने बहुत नाम सुना होगा, हाल ही में ये इसके प्रोडक्ट्स बहुत चल रहे हैं। ये जो बाकी प्रोडक्ट्स आते हैं उससे स्लाइटली महंगा रहता है, थोड़ा सा महंगा रहता है। इसे नाइनटीन सिक्सटी फाइव में बनाया गया था। ये इंडियन कंपनी है। इसके जो सामान है वो पच्चीस कंट्रीज़ में जाता है, एक्सपोर्ट होता है। इसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो वाइड रेंज के प्रोडक्ट आते हैं, अलग अलग तरीके के आते हैं। इसके प्राइस रेंज अलग अलग हैं, आप नीचे चेक कर सकते हैं इसके डिस्क्रिप्शन में प्रोडक्ट्स को। याद रखिए ये सिर्फ शैम्पू नहीं बनाता बल्कि और भी हेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी बनाते हैं और भी इनके प्रोडक्ट्स हैं। इसकी लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारा अगला जो ब्रांड है वो है हिमालय का हर्बल। ये नाइनटीन थर्टी में लॉन्च हुआ था, यानी कि नाइनटीन थर्टी में ये फाउंडेड हुआ था। ये एक इंडियन कंपनी है। इसकी ख़ास बात यह है कि कंपनी का दावा है कि ये इनऑर्गेनिक केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं और ये बहुत रेप्यूटेड ब्रांड है। इंडिया में आपको कहीं भी ये मिल जाएगा आसानी से। इसका अगर आप दो सौ एम एल का शैम्पू वगैरह लेंगे तो एक सौ तीस रुपये तक का आपको पड़ जाएगा लगभग आसपास। और इसमें आपको अच्छे अच्छे क्वालिटी के अलग अलग टाइप के शैम्पू मिल जाएंगे। अगला जो हमारा ब्रांड है शैम्पू का वो है क्लिनिक प्लस। एक जाना माना ब्रांड है। इसके आपको शेशे जो होते हैं एक रुपये वाले, दो रुपये वाले, वो आपको इंडिया में सभी जगह मिल ही जाते हैं। ये हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी के द्वारा एक्वायर किया हुआ प्रोडक्ट है, यानी कि इस कंपनी के अंडर में है। और ये आपको स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग और एंटी डैंड्रफ बाल देने के लिए प्रचलित है। ये एक वाइट ब्रांड है, इंडिया में सब जगह आपको मिल जाएगा। एक सौ पचहत्तर एम एल की अगर आप बॉटल लेंगे, जो शैम्पू लेंगे तो आपको अस्सी रुपये के आसपास की पड़ जाएगी। अगला जो हमारा ब्रांड है वो है हेड एंड शोल्डर।
देखिए, ये नाइनटीन फिफ्टी में फाउंड हुआ था और ये अमेरिकन ब्रांड है। इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल है, यानी कि पी एन जी के नाम से फेमस है। और ये एक एंटी डेंड्रफ शैम्पू की लाइन में ज़्यादा फेमस है। इसका जो आपका एक सौ अस्सी एम एल की जो बॉटल है वो एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास की पड़ जाती है। अब बात करते हैं अगले शैम्पू ब्रांड के बारे में जो कि है सनसिल्क। सनसिल्क को क्रिएशंस। ये नाइनटीन फिफ्टी फोर में फाउंड हुआ था और ये यूनाइटेड किंगडम का ब्रांड है, यानी कि ये अमेरिका का नहीं है, यू के का ब्रांड है। ये हेयर फॉल शैम्पू की रेंज बनाते हैं और एंटी डेंड्रफ शैम्पू की रेंज इनके आपको मिल जाएगी। और इनका जो प्राइस रेंज है वो तीन सौ सत्तर एम एल में आपको एक सौ नब्बे रुपये के आसपास पड़ जाएगा। याद रखिए, ये जो प्राइस रेंज मैं बता रहा हूँ ये चेंज हो सकता है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में भी चेंज कर सकते हैं, मैं वहाँ अपडेट करता रहूँगा, कोशिश करूँगा। तो उसमें आपको ये रहेगा कि ये एक नॉर्मल प्राइस रेंज है जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना महंगा है कितना सस्ता है। अगला जो हमारा ब्रांड है वो है Pantene Pro Vitamin, Pantene Pro V. देखिए, इसमें आपको उन्नीस सौ पचास में ये फाउंड हुआ था। ये अमेरिका का ब्रांड है, ये इंडिया का ब्रांड नहीं है, अमेरिका का ब्रांड है। और ये भी पी एंड जी कंपनी के द्वारा, इसकी जो पेरेंट कंपनी है यानी कि जो इसकी जिस कंपनी के द्वारा ये चलाया जाता है वो है प्रॉक्टर एंड गैम्बल। इसका जो मेन फोकस है वो हेयर न्यूरिशमेंट शैम्पू बनाने के ऊपर है और आपको जो बालों का डैमेज हो गया है उसको रिपेयर करने पर है। तीन सौ चालीस एम एल की बोतल अगर आप लेंगे मार्केट में तो दो सौ बीस के आसपास ही आपको मिल जाएगी। अगला हमारा ब्रांड है ट्रेसमे। ये ट्रेसमे जो ब्रांड है ये उन्नीस सौ पचास में है फाउंड हुआ था और ये स्विस कंपनी है, स्विस अमेरिकन ब्रांड है ये। इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो यूनिलीवर है और इसको इसका टैग लाइन है कि इसको एक्सपर्ट्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आपके जो जितने भी हेयर एक्सपर्ट्स होते हैं वो इसका इस्तेमाल करते हैं, ऐसा कंपनी का दावा है। अब इसकी जो प्राइस रेंज है वो तीन सौ चालीस एम एल में आपको मिल जाएगा दो सौ चालीस रुपये के आसपास। ये भी आपका अफोर्डेबल प्राइस रेंज है, आप इसे ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं अगली ब्रांड के बारे में जिसका नाम आपने सुना ही होगा, वो है डव। डव जो ब्रांड है वो है आपका अमेरिकन ब्रांड और उन्नीस सौ पचपन में आपका फाउंड हुआ था। इसकी कंपनी भी यूनिलीवर है जो उसकी पेरेंट कंपनी है। ये आपको आ, इंडिया के सभी हिस्सों में मिल जाएगा। ये बेबी प्रोडक्ट भी बनाते हैं, एडल्ट्स के लिए भी बनाते हैं। इसकी प्राइस रेंज जो है वो तीन सौ चालीस एम एल की आपको बॉटल मिलेगी, वो ढाई सौ रुपये या दो सौ पंद्रह के आसपास में आपको पड़ जाएगी। अगला जो हमारा नंबर वन पर जो ब्रांड है वो है लोरियल पेरिस। देखिए, लोरियल पेरिस जो है वो उन्नीस सौ दस का ब्रांड है, उन्नीस सौ दस में लॉन्च हुआ था। ये फ्रेंच का ब्रांड है। इसकी ख़ास बात यह है कि इसमें जो साइंटिफिक रिसर्च होती है वो उसको अपने शैम्पू में इस्तेमाल करते हैं और ये रेगुलर और प्रोफेशनल हेल्थ केयर दोनों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है।
इसकी प्राइस रेंज भी अफोर्डेबल ही है। तीन सौ साठ एम एल का अगर आप लेंगे तो दो सौ पच्चीस रुपये के आसपास का आपको पड़ जाएगा। अब आप बताइए कि आपके हिसाब से फर्स्ट नंबर पर कौन सा ब्रांड होना चाहिए था या फिर आपका फेवरेट ब्रांड कौन सा है। कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपका फेवरेट या फर्स्ट पर ब्रांड कौन सा है जो इस लिस्ट में नहीं रहा या जो रह गया, जो आपके हिसाब से होना चाहिए था। और आपको best shampoo कैसे सिलेक्ट करना चाहिए इसके बारे में मैं भी वे एक वीडियो बनाऊंगा जो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की कोशिश करूंगा। अच्छा, सभी शैम्पूज़ के जो लिंक्स है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अगर आप कोई भी शैम्पू जो ब्रांड्स आपको बताएं हैं उनकी जो प्राइस रेंज चेक करना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं कि वो कितने के आ रहे हैं। वो बाय करना चाहें तो भी आप उन्हें बाय कर सकते हैं। इस चैनल पर ऐसे ही ब्रांड्स की जानकारी आपको मिलती रहेगी। इस चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए thank you.